है एगलो बच्चों बेटम तो खोचिंगलास जैसा कि हम पिछले वीडियो में पढ़ रहा है चैटल को बारे जहां पर हमने बताया का मसलब क्या होता है क्टेटल हस्वाट्री को कि कैते हैं की मेन टू परस्फट की वजह से किया जाता है एक मिल्क यदे दुसरा डॉट लेवर इसके वज़ाएं इन इंडियन एक होता है इक होता है यह मैंने पिछले वीडियो में पढ़ा दख़ा देख आने और कि केते हैं कि बॉस बॉबलीस कि यह काउस होते हैं यह वैपैल होते हैं तो यह ऐसा कुछ हमने पढ़ रखा था थोड़ा थाड़ा तो यह सारी चीज़े हमें ध्यान रखना है फिर मिल्क प्रोडूशिंग अनिमल्स जो होते हैं उन्हें मिल्च अनिमल्स बोला जाता है जिन से कहते हैं कि फॉर्म लेवर क क्लच इस बार पर है किलेड़ेशन पीडियट को मदल़ता है कितने टायम के दूट देगा है नहीं हां में करता आप बरत के बार के बाद में कितने टाइम के मिल्क देगा इस बहुत को बोला लैता है मिल्क Salam यहां पर जर्सी हो गया या ब्राउन स्विस्स हो गया यह सब क्या होती है और से लेक्टेट पॉर लॉंग लेक्टेशन पर लॉकल लोकल प्रीट किस लिए यह कहते हैं कि अगर माल लोग की डिसीजिस के लिए कि कहते हैं कि डिसीजिस को सहला है मदब भी अगर कहते हैं कि ज्यादा डिसीजिस को सह सकते हैं तो कौन सी गाय सही रहेंगी लोकल गया है… के यहां पे लोकल गाई है है, लोकल कॉंस किसलिए सही रहने, निवे लगे लेकिन अगर लाइवह के लिए बाहा बहु है तो इन दोनों का अगर हम cross bread कराया जाए, cross bread का मतलब क्या हुआ कि अगर क्या कहते हैं कि cross bread का मतलब क्या होता है, cross bread का मतलब होता है sexual relationship बनवाना, किसके किसके बीचे अगर मान लोकी कहते हैं कि local cow और दूसरा कहते हैं कि अगर इनके बीच में कहते हैं सेक्स्वल रिलेशन्सिक बनाया जाएगा तो जो बच्चा फैदा होगा मान लोगी जो भी काव आएगी हाँ जो बच्चा होगा अगर वो देरे-देरे जब बड़ा होगा कि काव बनेगा अगर उसका जो लैक्टेशन पीरियड भी सही होगा इसमें केवल और केवल लैक्टेशन पीरियड था लेकिन जो इन दोनों हैं हमने पढ़ लिए कि फिर पीरिस में और भी बात है क्या थी वही प्रॉपर क्लीनिंग एंड सेल्टर फैसल्टी इस पॉर काउज देखो अगर कि कहते हैं कि काउज और पैलोज को रखना है तो ऑब्यस्टी बात है प्रॉपर क्लीनिंग सेल्टर होने चाहिए और कि कली्स ऐसे जरूरी है ताकर में सब्सक्राणी के और साथ में ही करता है कि एंगा प्रिदिंग भी करनी पड़ेगी उनको नहलाना भी पड़ेगा यह सारी सब्सक्राइब और साथ में कि वेल वेंटिलेटेड रूप हो गए वेल्टिलेटेड रूप का मिलब जिसमें से कहते हैं एयर बड़े आसानी से पास हो सके यह सारी चीज़ द्यान रख सके और उनको हीड से भी बचा सके हीड से भी बचा सके हीड से यह सारी हीजें प्लोर ऑफ ड़ेटल से निएस टूबी स्लोपिं स्लोपिंग होता है जिससे कहते हैं कि जैसे अदे चाब में यह सारी चीजे हमें जेको टू फूट requirements क्या लिखा हुआ है two food requirements or dairy animals dairy animals के लिए two food requirements conference रिखते हैं two food requirements for dairy animals maintenance food requirements food requirements for देखो two types के food requirement होते है हमें एक होता है maintenance requirement which is the food required to support the animal to live a healthy life यानि कि करते हैं कि और दूसरा हमें उनको देना पढ़ता है milk producing requirement तो सबसे पहले उनको हम क्या करेंगे जो animals को अगर हमें food देने हैं तो दो टाइप के food देने पढ़े कौन कौन सब पहला तो उनका जीवन जीने की लिए ताकि वो healthy रह सके तो यह normal food requirement food maintenance इसको बोला जाता है में दूसरा होता है milk producing requirement दिया जाता है थाकि उनसे हम lactation period उनका बढ़ा सकते हैं एनिमल फीड में क्या क्या आ जाते हैं रफेक्स जाइब जिसमें फाइबर होते हैं यह रफेक्स क्या है रफेक्स में क्या है है कि हाई content यह लो content पाइबर होता है यह बोला गया लो content आफ फाइबर यह चलो इधर में बताता हूं क्या आजाएगा statement one statement one रफिज रफिज है रफिज है रफिज है रफिज है रफिज है रफिज है लो कंटेंट आफ फाइबर दूसरा statement two यं पन्सेंट्रेट से ट कन्संप्त्रीट है यह ही पंसंप्रेंट न प्षिब है। आई content of fiber तो दोनों ही गलत हैं मुझे लग रहा है कि न दोनों ही क्योंकि I argumentin अगरी नोट हैं कि तो न मेरे ना नहीं डेंगे बोट प्रॉत क्यों तोनों ही यहां पे दिखो क्या लिखा है साप शाप लिखा वह है कि कि reference जो होते हैं कि उसमें क्या होता है नार्ज ली 5 और चोंसें प्रेLove और पाता है चीद कि थेट्थ रिलेटिवली हैघ लेबल के चाहिए इसमें क्या होता है प्रोटीन से जाता होटी थे आई ओर निक्क Pues зачем आटलेड्स। बैलेंज ड्राष्ण होना चाहिए शारी सारी नीट्रिंट्रिंट्साइब प्रुपोर्चनेट्स क़िए ऊटाância ही वहादगी इसलिट्स कोई बहुझेटव एक अधिटिव कंटेनिंग माइक्रोनुट्रियंट्रियंट्रमों जैसे हेल्थ एंड मिल्क आउट्पूट को क्या करते हैं बढ़ा देते हैं कुछ इग्जाम्पल होगे देखें के लिए उनके मिल्क प्रोडक्शन को भी त्साथ में के कहते हैं के मिल्क प्रोडक्शन को भी कम पर रहे जाएंड और यहल्दी एणिमल पीडिवल रिगूलर्ल रीड और और यह ज़ोगा होगे के देटे हैं कि बड़े आसानी से डेली खाना खायेगा यह जो और इसे कि आउगे इनके इस कि क्वेश्टे है कि आउगे एसे के चिदे हैं कि उपर रहेंगे जैसे ज्वेश्ट वगएरा यह थैए और कि कहते हैं कि यह इसकीं डिसीज की कारड़ बनते हैं, the internal parasites like worms affect by stomach, जो worms होगे या intestine को इनको खराब कर देते हैं, तो इनके deliver को खराब कर देते हैं, infectious diseases are also caused by bacteria and viruses, तो vaccination भी important होता है, vaccination की साहिथा से भी क्या करते हैं, बड़े असानी से अपने जानवरों को गुए थे हैं, बीमारीयों से बचा सके ह अगला आता है, poultry farming, फिर अगला पार्ट जो है, इसका second part जो होगे है, poultry farming, poultry farming का मदला होता है, मुर्गी पालन करना, poultry farming का मदला होता है, मुर्गी पालन करना, ठीक है, तो यहां फ्याम क्या करेंगे, मुर्गी को पालने के बारे में पढ़े, poultry farming is undertaken to raise domestic fall for egg production, अच्छा इसको किसलिया किया जाता है, domestic farming किसलिया किया जाता है, एक production के लिए, और chicken meat के लिए, ठीक है, इन सब चीजों के लिए, therefore, improved quality weeds are developed and formed to produce layers for eggs and broilers for meat, तो मतलब कि कि केते हैं कि ऐसे वो बनाया जाएंगी, कि केते हैं कि जो मुर्गे मुर्गियां होंगी, जो भी होगे, जो के क कि क्या है, कि एक products कराया जाएगा और साथ में इक करते हैं कि इसमें कि कि क्या कि कैते हैं कि इसके लिए होंगे, उनको meat के लिए, तक cross breeding programs between Indian जैसे के करते हैं कि असील जो है, वो इंडी इंडी जिएनस, असील किया है, इंडी जिएनस दूरबाएं, ओकि, और कि के कृते हैं और इन दोनों का क्रोस्ट करा जाए गार इन की इंप्रूब्मेंट होगी और इसमें नंबर और और चिक्स क्या होगी कि बढ़ सकते ही कैसे उनको कितने चीक्स चाहिए कितने नहीं चाहिए यह सारी दिखो दोनों के कि यह फूटोज मैं इसमें काहिए इंसीजार्टि ने बना रखी कि किते हैं कि हैं और यह मतलब किicarिते हैं कि यह लोकल है और यह कितने कि विद्लिए चाहे सब्सक्राइब करने की बढ़ जाती हैं लोग मेंटेनेंस रिक्वाइर्मेंट इनको के करते हैं कि इनका मेंटेनेंस रिक्वाइर्मेंट भी क्या हो जाएगा तो मतलब कि ऐसे हम डिजाइड के रेक्रिक्रिक्स बना लेगी कि मुर्गे मुर्गयों की कौन से डिजाइड करें यहीं सब बूती हैं डिजाइड करें लोग प्रॉडक्शन इंद साइज ऑफ एग लेंग बर्ड यानि कि जो अंडे देने वाले बड़ होंगे उनका साइज छोटा हो और जो चिकन वाले होंगे उनका थोड़ा चाहिए बढ़ा होना ची यह सारी जीज़े हमें ध्यान रखना हो तो यही सब चीज को ध्यान वे रख करके यह किया जाता है अब देखो एग और प्रॉड़क्शन में क्या होगा देख इसमें क्या होगा प्रॉड़र चिकन आर प्रॉड़र चिकन्स होंगे उनको क्या कहते हैं कि क्या दिया जाएगा विटामिडिच सप्लीमेंट्री जैसे फीट और गुड़ ग्रोथ रेट एंड बेटर फीट एफिसेंसरी मतलब कि उनको यह चीज़े खिला ही जाएंगी विटामिच सप्लीमेंट्री तो वो जल्द रखना होता है कई वो मर बरना जाएं इसके यह भी होता है इसके के तो मेंटेन फिदरींग एंड ट्यार्केस क्वालिटी यानि कि करते हैं कि मारने के बाद नहीं हो अंतर कि क्वालिटी इंटी सही होने चीज़े आर प्रोडूच्ट एज ब्राइलर्स एंड सेंट टू मा मुर्गे मुर्गी पालना है तो सबसे ज़्यदा ज़रूरी है ठीक है एंड हाइजीनिक कंडिशन्स इन हाउसी और पॉल्टरिंग फीड यानि की चहां पर इनको रखेंगे वहां का हाईजीनिक कंडिशन भी घ्याम में रखना होता है एंड प्रिवेंशन एंड कंडूल कि इस मर्दियों करते हैं कि हम पूछा जा सकता है कि कहते है कि कौन-कून सी चीजे ध्यान रखना है कि अकर आपको अच्छा जो एक देने वाले होंगी जो एक देने वाले मुर्गी होंगी और उनसे ब्रॉयलर का दोनों का फर्क होगा ना तेम्प्रेचर क्योंकि दोनों के लिए अलग-अलग खाइर्मेंट होगी वही सारे सकते ना दर्रासन यानि कि डेली फॉट रिक्षार्मेंट पर ग्रोइलर उप्रोटीन देना चीए कि पूलट्री फीरिक के ऐ और के बीटामिन को बहुत ज्यादा रखना हो कम क्यों कौन बिटामिन को ज्यादा रख रहा जाता पौल्ट और के सब्सक्राइब कि छ सब्सक्राइब है घ्रकाइब करी सब्सक्राइब करें कि इस निकन की कमी भी होता है थी कि कहते है कि प्रहपर प्लीणिंग यहां पर भाई फिर से मैं बता कि यह प्रॉपर गलींग होता रहेगा तो किसी भी क् ciao ओकि अब नेक्स आ गया नीमल यान कि अगर के वहारे भुजर में अगर प्रोटीन को पाना है तो अराम से एक प्रेस होगी वह बहुत ज्यादा प्रोटीन लाती है फिस्ट प्रोडक्शन इंक्लूट्स दा फिंड ट्रूफिस एस वेल एस सेल पीज यानि कि करते हैं कि एक फिंड टूफिस होती है और एक सेल फिस होती है यह सब करते हैं कि जैसे एक जांपल है इसके प्रांश एंड मोलस्कस दो फिस्ट के नाम है यहां पर देयर आर्टू वेज ऑप अप्टेरिंग फिस्ट को पाने के दो तरीकी है वन इस प्रॉम नैच्टरल रिसूर्स दूसरा क्या कर लो कि खेती कर लो फिस्टी मतलब एक तालाब बनाओ उसमें कि कहते हैं कि फिस्ट को ही पालो तो उसे बोलता है कल्चर फिस्टी एक तो क्या हुआ कि जाओ नदी नदी वधी पर जाओ आराम से घूमने टैलने और वहीं पर मचली भी पकड़ लाओ और पॉंट्स जो रिवर्स में होंगे यह वो सब क्या होंगे फ्रेश वाटर इस जांपने फिसिंग के अंधस भी डन गोड़ वाइक कैप्चर और कल्चर ऑप तब यानि कि यानि कि वहीं कर सकते हैं कल्चर मतलब फिस्ट को पाला भी जा सकता है इन मरीन एंड प्रेश वाट है जिरो किलो मीटर मीटर वो है कोस्ट लाइन एंड डीप सी बियॉंड इप पॉपलर मरीन फिस्ट वेराइटी कौन कौन सी है जैसे यह आप कि यह रहना यह सब पूछा जाता है पेपर में कौन कौन से हैं कि अब आप से पूछा जाएगा फिट टूना क्या वो लगए ट से लिए यह सब क्या होते हैं यह पॉंफ रहना है । सरे कि यह सारे जाही कि यह पीछे यह फिस के एक घ् hamटल है यह ध्यान में लगरम कि फिर इसके बाद में अग्ला जाते हैं मरीन इस और यूजी में यहां बहुत बहुत अलग अलग तरीकों से इनको पकड़ा जाता है fishing nets and fishing boards yields are increased by locating large schools of fish and in the open sea using satellites and eco sounders तो देखो eco sounders यह कि कहते है satellites का यूज करते हैं और पता करते हैं कि कहां पर मचली सबसे ज्यादा है किस एरिया है मचली जादा होगी वहां पर जाकर पके उसको पकड़नी की कोशिच करते हैं some marine fish has high economic value कुछ की के करते हैं कि कुछ के करते हैं कि मचलिया ऐसी होती है जिनकी economic value जादा होती है इस इंक्लूद्स फिंड फीसे जैसे कि करते हैं कि मुलेट्स बैट्की पर्ल स्वाट्स सेलफिस जैसे प्रॉंस इन सबकी वैलू क्या है बहुत जादा है ठीक है यह ध्यान रटना है जैसे यह एक्जामपल है जैसे यह फ्रेस वाटर देखो यह इसको हम पूलते हैं ठीक है तो यह दोनों ही एक्जामपल हमें पता होना चाहिए कि यह हैं मसल्स यह देखो कि करते हैं कि यह बना दिए दोनों भी एड़ वैस्टर्स आपके करते हैं हां 15.5 यह होगे मसल्स एंड वेस्टर्स एस वेलाज सीवीड वेस्टर्स आर अल्सो फॉल्टीबेटिट पॉर्द पॉल्स दे में प्रियानी की कहते हैं कि इन सब चीजों के लिए हमें कि क्या लिखा हुआ है इक बार इसको में फिर से बताता हूं कि सम्मरीन फिस्ट ऑफ ह आई एकोनॉमिक वेल्व और अल्सो फ्रेम फांड इन सीवाटर सीवाटर में इनको पाला जाता है इस इंक्लूट फिस लाइक मुलेट्स बैटकी और लेस्पोर्स सेलफिश सच एज प्रॉंस इन सब को पाला जाता है यह फ्रॉंस ठीक है अब आगे मॉसल्स एंड सब बाला जाता है तो उनकी कि कि मरीन फिस इस टॉप किया होता है कम यह तो कि इस जी क्ल्चर बढ़ने चैसे जैसे जैसे पॉपूलीशन विढ़ गही तोost स्टॉप क्या हुआ कि क्या उतना ही लिमिटेट में काम हो पाएगा नहीं हो पाएगा तो फिर क्या हुआ कि कल्चर का मतलब क्या होता है कि कल्चर पीसरी इसको कहते हैं इन-लैंड वाटर में पालना घर पर इस पानी का वह बना लिए उत्ने पालना प्रिश वाटर्स इंक्लूड्स टेनल इसर वार्किस बांटर रिसोरस जैसे वेर्ट अप्रेश वाटर रिच टुफ तो बार्किस वाटर क्या हो जहां पर सीवाटर और दोनों ही बिल जाते हैं सच इस्टियोरीज एंड लैगून्स देखो क्या होता है कि केरला औरला के पास में क्या है लगून्स और इस्टियोरीज बहुत जाता है और इंपॉर्टन पार फिस्ट रिजरवायर वाइल कैप्सिरिंग फिसिंग इस अलसो डन इन सच किस्डे होता है एक होसक्ति कुचर से चरी संटांस में लिटांब इन मघंघनेशन देखो क्या होता है कि और साथ में इंपोर्टेट फिस इस्पिसीज की भी खेटी की जा सकती खेटी करना मतलब यहां कि क्या हुआ मचलियों को पाल नहीं करना ओके फिर आगे आजाता है अगला इन सच अ सिश्टम अ कॉंबिनेशन ओफ और शिक्स इस्पिसीज यहां एक ही सिंगल फिस पॉंड में क्या होता है पांच शेप्रकार की मिचलियों को एक साथ पाल दिया जाता है इनको इस तरीके से रखा उनी मचलियों को रखा जाएगा जो एक दूसरे के फिस मलग की जैस इसका मतलब यह समझ देना कि जो मचलियों के फूर्ट जो होंगे वह अगर पूर्ट के लिए कंपेशन नहीं कर रही है तो उनको एक तलाब में पाला जाएगा जाएगा सब के पूर्ट के आओंगे अलग है इस प्रकार से जितना भी पूर्ट अबलेवल होगा पूर्ट में उसको यूज कर लिया जाएगा ठीक है एडवेलाज कैटलैस और सर्फेस पीडर्स कैटलैस के सर्फेस पीडर्स होते हैं रोहूस मतलब कि यह सब से नीचे खाने पीने यहां कि मेडल होहूस यहां की चीजव को क्ढहेंगे शूद्द के और मिर्क अट्म में कॉमन का होते सावर साथो गलत हो घंघ बो प्रफिट्लेस्ट जो होंगे वो सर्फिस मजलब ऊपर की ओड़ की चीज़ों को खाएंगे जो यहां पर होगा इसको कैट्लेस्ट फिर के कहते हैं कि यहां पर यहां पर ये इस पर क्या हुआते हैं इसमें कौन से खाते है रोहूस और जो बॉटम पर कहा होते हैं इनको बोला जाते हैं common carbs इन्हें क्या कहते हैं common carbs होतें and grass crops feed on the weeds और जो grass carbs होंगे यह क्या होंगे weeds मदलब weeds का मलब होता है कि जैसे की कहते हैं कि कि खर्पतवार मैंने बता रखा है विट का मतलब का खर्पतवार यह सब चीज़ों खाते हैं अधर दीज एस पीसी तो गेदर रीज़ एस पीजिश पीजिश तो यह को इनका सब क्या हुआ है यह सब क्या हो रहे है कि अलग-अलग तरीके से खा रहे हैं अलग-अलग फूट नहीं करेंगे यह सारी बात रहे हैं वन प्रॉब्लम यहां पर क्या प्रॉब्लम है ने कंपोजिट फीज कल्चर से क्या प्रॉब्लम यहां पर देखो प्रॉब्लम क्या है इसको समझते हैं प्राइब्लम विट सच कंपोजित फिस कल्चर इस देख मैनी और दीफ इस बीड अनली दूरिंग मॉंसुन यह क्या होते है कब प्रीड करते हैं मॉंसुन के टाइम इस इवेज फिस सीड इस कॉलेक्टेड प्रॉम दवाइब इस कैंगी विडिग भी विडिट विडिट वि अब गुट सीड गुट क्वालिटी ऑप सीड इनके नहीं मिल पाएगी ठीक है यह समस्चा हो जाएगी तो अबर कम इस प्रॉब्लम वेज आप नौब विडिट विडिट इस इन पॉंट यूजिं आ हार्मोनल सी मुलेशन अब क्या किया जाएगा हार्मोन सी इनके चेंड सी बाहर्मोन है तो अलव अलग अलग टाइम पर मशलियां क्या होंगी अलग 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 भी प्रॉडॉटिक्शन के लिए अलग अलग अलगतल के लिए यह कर दिए कि एक और है लास्थ जिसको हम दोते हैं विप्सकण का मदलब हो गया कि मधमक्ञ का अब पालन करने कशे इसलिए कि करते हैं इसलिए कि हमें यूज़ करना पड़ता है वी कीपिंग एक प्रकार से अग्री कुल्चर प्रॉसेस बन शुता है इसको बड़े आसानी से और इसमें क्या होता है मतलब कि जो फॉर्मर्स पहले खेटी वेती तो करी रहे होते हैं साथ में की कर लिए एक प्रकार से एडिस्टनल इंकम होते हैं पहले वह अपना खेट का तो पैसा आई रहे हैं साथ में इन एडिजन टु हनूं पी हाइब आर सोर्स आफ वैक्स यानि कि इनका सबकर वैक्स वैक्स बनाने के लिए युद्ट किया जाता है इसको क्या कि वैक्स से रेना अपिस से रेना इंडिका यह कहां इंडियन भी इनको बोला जाता है ए डुरस टाला आ रॉक भी लॉक भी बिल्ग जाता है इसको एंड लुर्ए एं लिटल भी एंड इतालियन भी जिसको कि यूद एर पर पुर्च लिया जाता है कि नाम बताऊ तो बता रहे जाता है यह लिए फेरा आलसो बीन ब्रोट इंग्रीड इंग्लीड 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 आदि मजलब दिए हैं वैरी को इस इस विराइटी कॉमें धिक उस्वार्य हैं शेल किया जारा है अब आगे देखो क्या बताया है इनने इटालियन वीज है हाई हनी कलेक्शन कैपशिटी तो हाई हनी कैपशिटी किसमें इटालियन वीज दे इस्टिंग समवट लेस यहां दे इस्टे इन गिबन भी है अब आपको बताना पड़ेगा यह वीज का मदल होता है ओके यह सारी बाते आपको चोटी मोटी बाते बता होने चाहिए दे वैल्य वादी अपहनी पॉस्टेरेज और दे प्लाइबल तुद अब्लेबल टू दे वीज फॉस्टेरेज का मदल्द होगे कि जहां तक उन्था पॉर यह मनलब की इस पे जो क्वालेटी होगी हो रहनी की इस पार पे डिपेंड अगर पॉस्टेरेज बहुत जाता है तो कितने थाइप के पार इस बात पे भी इस प्रकार से हमने यह सारी प्ली अब आपको यहां तक इस सारी इन सब चीदों के बारे में पता होना चाहिए कि क्या है क्या पढ़ाया गया और यह प्रकार से हमारा यह चैप्टर के आउब होगे खतम होगया तो आप इसमें पढ़िएगा जो भी नहीं समझ मैंगा आप कमेंट करके पूछ सकते हैं पूरा एकदम बढ़िया से एक एक चीज को एक लाइन को समझना जरूरी है ओके इस प्रकार से हमारा यह चैप्टर खतम होगया आप एक सरसाइज कर लेंगे सारे और जो नहीं समझ मैंगे तो वह आप कूछ सकते हैं